हाय एवरीवन, आज हम बनाएंगे चावल से बहुत ही टेस्टी और हेल्दी नाश्ता। इसे बनाना बहुत ही आसान है और ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो इसे बनाने के लिए यहाँ पे हमने एक गिलास चावल लिया है। चावल को हमने पानी में एक घंटे के लिए भिगोने के लिए छोड़ दिया है। तो अब एक घंटा हो चुका है। तो अब हम इसमें से पानी निकाल देंगे। तो देखिए, इसमें से हमने पानी निकाल दिया है। अब हम एक मिक्सर जार लेंगे। इस जार में इस चावल को डाल देंगे। आप कोई भी चावल ले सकते हैं। साथ ही इसमें डाल देंगे थोड़ा सा अदरक, तीन से चार हरी मिर्च, स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे और आधा कप दही डाल देंगे। जितना हम चावल लेंगे उसका आधा हम दही डालेंगे। अब इसे हम पीस लेंगे। तो देखिए, इसे हमने पीस लिया है। अगर आपको पीसने के वक्त इसमें पानी डालने की ज़रूरत पड़े तो आप इसमें थोड़ा सा पानी डालकर पीस सकते हैं। अब इसे हम एक बाउल में निकाल लेंगे। अब इसमें हम डाल देंगे चार से पाँच चम्मच सूजी। अब इसे अच्छी तरह से मिला लेंगे। तो इसे हमने अच्छी तरह से मिला लिया है। अब इसे हम ढककर 10 मिनट के लिए छोड़ देंगे। तो अब 10 मिनट हो चुके हैं। अब इसमें तड़का लगाएंगे। तो तड़का लगाने के लिए यहाँ पे हमने दो चम्मच तेल लिया है। इसे हमने अच्छी तरह से गर्म कर लिया है। अब इसमें डाल देंगे एक चुटकी हींग, एक चम्मच राई डाल देंगे और थोड़ा सा करी पत्ता डाल देंगे। इसे मिला लेंगे। अब इसे इस घोल में डाल देंगे। इसे अच्छी तरह से मिला लेंगे। तो इसे हमने अच्छी तरह से मिला लिया है। अब हम एक प्लेट लेंगे। इसे तेल से अच्छी तरह से ग्रीस कर लेंगे। अब हम गैस पर एक पैन चढ़ाएंगे। इसमें हम डाल देंगे दो गिलास पानी। पानी को अच्छी तरह से गर्म होने देंगे। अब इस घोल में डाल देंगे एक पैकेट इनो। मिला देंगे, ज़्यादा नहीं मिलाएंगे। तो इसे हमने मिला लिया है। अब जिस प्लेट में हमने तेल लगाया था उस प्लेट में इस घोल को डाल देंगे।
इसे थोड़ा टैप कर देंगे। और इधर पानी भी अच्छी तरह से गर्म हो चुका है। तो अब इसमें डाल देंगे एक स्टैंड। आप स्टैंड की जगह पर एक कटोरी भी डाल सकते हैं। अब इस स्टैंड के ऊपर इस प्लेट को डाल देंगे, सावधानी के साथ डालेंगे। अब इसे पाँच मिनट के लिए फुल आंच पे ढक कर के छोड़ देंगे। तो अब पाँच मिनट हो चुके हैं। अब गैस मीडियम कर देंगे और मीडियम आंच पे इसे पंद्रह मिनट के लिए ढक कर के पकने देंगे। तो अब पंद्रह मिनट हो चुके हैं। चलिए इसे हम चेक कर लेते हैं। देखिए चाकू बिल्कुल क्लीन निकली है, इसका मतलब ये अच्छी तरह से पक चुका है। अब गैस बंद कर देंगे और इसे सावधानी के साथ इसे हम इसमें से निकाल लेंगे और इसे ठंडा होने देंगे। तो अब ये ठंडा हो चुका है। तो अब एक चाकू की सहायता से पहले इसके किनारे को अलग कर लेंगे। देखिए इस तरह से अलग कर लेंगे। अब इसे हम इसमें से निकाल लेंगे। तो इसे निकालने के लिए हम एक प्लेट लेंगे और इसे इस तरह से पलट कर इस पर रख देंगे और इसे थोड़ा इस तरह से थपथपा देंगे और इसे हम इस तरह से निकाल लेंगे। देखिए कितनी आसानी से निकल गई। अब इसे हम सीधा कर लेंगे। अब इसे हम कट कर लेंगे। आप कोई भी शेप में इसे कट कर सकते हैं, जैसा शेप आपको पसंद हो। इस नाश्ता को बनाना बहुत ही आसान है और ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है और हेल्दी भी है। तो इसे एक बार आप ज़रूर बनाएं। तो देखिए इसे हमने कट कर लिया है। अब इसके ऊपर थोड़ा सा धनिया पत्ता छिड़क देंगे ताकि देखने में ये और भी अच्छा लगे। तो लीजिए चावल का टेस्टी हेल्दी नाश्ता बनकर तैयार है। तो आप भी इस तरह से चावल का नाश्ता बनाकर ज़रूर ट्राई करें और हमें कमेंट करके बताएं कि आपको ये recipe कैसी लगी। अगर आपको ये recipe पसंद आई हो तो इस video को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। video देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।